दोस्तों आज हम एक बड़ी जिश आप सब के साथ शेयर कर रहे हैं ये हलीम की डिश है जो दिल्ली के एक मशूर रेस्टुरान पुरानी दिल्ली रेस्टुरान का बहुत ही मशूर तोफा है ये रेस्टुरान दिल्ली के टाप फाइव रेस्टुरान में शुमार होता है इस स्टाइल का हलीम कैसे बनाए जाता है हम आप सब के साथ बना रहे हैं दोस्तो हलीम मनाना कोई इतनी बड़ी डील नहीं है लेकिन उसमें सबसे एहम तरीन चीज उसमें राइट मसाले और उनका राइट प्रोपोर्शन है लेकिन उसके इलावा एक बहुत ही एहम तरीन बाद जो है वो इसका घोटना है जो रवायती तरीके से बहुत ही मेहनत तलब है और कई घंटे इसके घोटने में लग जाते हैं लेकिन आज हम आप सब के लिए एक बहुत आसान तरीका लेकर आए हैं जिस से पूरी देग आप पांच मिनट से भी कम वक्फे में घोट सकते हैं तो हम पूरी देग बनाने जा रहे हैं हलीम की और इस सिलसले में जो है सबसे इंपॉर्टन चीज जो होती है वो मीट है मीट आफ मटल लें या बीफ लें आपकी मर्जी है लेकिन इस स्टाइल में जो है वो बोनलस ही मीट इस्तेमाल कर जाता है बोन वाला जो है वो हैदरबादी स्टाइल का जो है वो हलीम है पिस्ता हाउस और दूसरे लोग जो हैं वो बोन वाला इस्तिमाल करते हैं लेकिन ये जो है ना पुरानी दिल्ली का जो इस्टाइल है इसमें बोनलेस ही इस्तिमाल होता है लाद हम बोनलेस इस्तिमाल करेंगे बेटर ही होता है कि इसमें लेग मीट लिया जाये तो लेग मीट का जो हैं का जायखा और रेशा जो होता है वो अच्छा होता है और हलीच गोर rarely होता है वह अच्छी तरीके से वर करता है यह हम ने जो है आठ केजी जो है ना, वो मीट लिया है, और हम आठ केजी की जो है ना, देख बनाने जा रहे हैं, रेसिपी कार्ट पे हम तीन रेसिपी कार डालेंगे, एक आठ केजी का होगा, एक पांच केजी का होगा, और एक बन केजी का होगा, आप जो चाहें, इस्तमाल कर सकते हैं, गो कुल रूखा-गोश इस्तमाल ना करें थोड़ी चिकनाई जरूर होनी चाहिए दीगर अज़ा में हरा धनिया है चाप्ट आप देख लें हमने चाप्ट किया हुआ है यह जो हरा पुदीना है इसके पत्ते हमने अलग कर लिए है उसको फाइन चाप करेंगे हैं यह मीडियम सा बादार में बनाने जा रहे हैं तो हमने जो हैना इसको फराई नहीं किया है लेकिन जिसवत हम इसको गार्निश करेंगे तो उसवत हम अलग से जो हैना यलो आनियन को फराई करके जो हैना उसके उससे गार्निश करेंगे हैं लेकिन हमने यह बनी बनाए जो आनियन ली है जो जब जब होता है यह ओईल है और भी इसमें वाफर मिकदार में इस्तिमाल होगा तक्रीबन जो है वो आठ केजी के इंदर जो हम धाई लीटर इस्तिमाल करेंगे धाई से तीन लीटर जो अनाज और डाले हम इसमें इस्तिमाल करेंगे, उनमें बासमती राइस है, ये होल वीट है, कुछ लोग दलिया इस्तिमाल करते हैं, ये कमर्शल टाइप का हलीम बनाने जा रहे हैं, पुरानी डिली रेस्टॉरान इस्तिमाल होता है, और सक्त वाला इस्तिमाल होता है, सौफ वाला नहीं, तो या और ये भी इस्तिमाल होगा, लेकिन बहुत थोड़ी मिगदार में इस्तिमाल होगा, अमेजिंग है ना, ये मसूर की डाल, ये माश की डाल, और ये चने की डाल, तो अनाज और डालें जो हैं, वो सिर्फ यही हैं, यहां हमने आपको इस तरह जो दिखाया है, थोड़ी-थोड़ी सी मिगदार में, ये सिर्फ इसलिए दिखाया है, कि ये राहा हालत में कैसी होती है, मतलब, अभी हम जो है, जो क्वांटिटी इस्तिमाल करेंगे, वो ओल्री हमने भिगा गे रखी हुई है, यानि सोक की हुई देख लेंगे, ये एक्च्वल जो है वो डाले और अनाज हैं, जो हमने भिगो के रखे हुए हैं, चार घंटे भिगो के हम इनको इस्तिमाल करेंगे, इसमें एक चीज़ हम वाज़े करना चाहते हैं, कि चने की डाल और गेहुं, ये हम अलग पकाएंगे, मसूर की डाल, मा में घोल के डालेंगे, जिंजर पेस्ट और ये गार्लिक पेस्ट, दोनों जरूर इस्तमाल होते हैं, मसाला मनाते वक्त, जो मसाले इसमें इस्तमाल होंगे, उनमें नमक, सुर्ख मिर्च, कुटी हुई लाल मिरच, हल्दी, पिसा हुआ धनिया, पिसा हुआ गरम मसाला, ये बेसिक गरम मसाला इस्तमाल करें, यानि कि जीरा, लॉंग, काली मिरच, दारचीनी और बड़ी लाइची, सिर्फ यही चीज़ें इस्तमाल होंगी, यह हमारी यूट्यूब चैनल पे इसका भी आपको फार्मूला मिल जाएगा, बेसिक गरम मसाला, यह कबाब चीनी का भी इस्तमाल होगा, यह जावेतरी है, साबित सिर्फ दिखाने के लिए है, इसका पाउडर भी इस्तमाल होगा, और यह जाएफल है, सिर्फ दिखाने के लिए है, जो हम यूज़ करेंगे, वो पाउडर की शकल में होगा, तो सिर्फ पाउडर इस्तमाल होंगे, इसमें तम क्रांस्ट्रेशन के लिए हैं थोड़ी सी मिगदार में दिखाए हैं हमने हमने बताया है पहले भी कि हम अपने तीनों रेसिपी कार्ड पे जो आठ किलो गराम के लिए बना रहे हैं पांच किलो गराम के लिए बना रहे हैं और एक किलो गराम के लिए बना रहे हैं उसमें तम दर्मियानी आज पर क्योंकि हमें इसमें लैसन और द्रग को थोड़ा से भूनना है हम यह देख बनाने जा रहे हैं लेहादा हमने ओयल का पूरा कंटेनर इस्तेमाल कर रहे हैं अजय को थोड़ा सा गरम करेंगे और इसके बाद अजरक और लैसन का पेश मिलाएंगे यह ओयल थोड़ा सा करम हो गया है लहाज अब हम इसमें अद्रक और लैसन का पेश में दालेते हैं और थोड़ा सा भूलें लैसन का पेश दाल दिया अब अद्रक का पेश दाल देते हैं थोड़ा सा भूलें देश्टे यह एट मिनिट हमने अद्रक और लैसन का भूना अब हम जो हरी मिर्चे दी साबित हम निसमें डालने सारी और थोड़ा सा इसको जो है वो भूनेंगे एक मिनट भूनेंगे उसके बाद पिर गोष्ट मिलाएंगे अब हम इसमें गोष्ट डालेंगे यहां हम आपको एक बात वाज़े कर देना चाहते हैं कि यह बिर्यानी नहीं बन रही है हलीम बनने में मसाला बनाने के लिए सिर्फ इंग्रीडियंस और उनकी राइट कॉंटिटी चाहिए होती है कोई खास तरीका नहीं होता इसका मसाला बनाने में हलीम के लिए जो बहुत बड़ी डील होती है और यह नहीं ऐसा कुछ नहीं है इसको बड़े आराम से आप बहुत आसा तरीका है तमाम अज़़ा को मिलाएं गोष्ट को चार घंटे गलाएं और जब वो गल जाए तो जो गली होई डाली और अनाज है वो इसमें मिला के बहुत अच्छी तरीका है घोट ले हलीम तयार है और ये नहीं इसमें सिर्फ mixing के बस हर चीज की mixing के प्रापपर mixing प्रापर ingredients और quantities यह गोष्ट अच्छी करिके क picnic tussen आप सामानिया लाद हमने डाल डाल दिया आप दो कोपिंग को पर दो करते हैं और वैसे भी जब आप देख बनाने जा रहे होते हैं तो प्रेशर कोकर इतने बड़े नहीं होते हैं फ्राइड अनियन डाल के हमने थोड़ा सा मिक्स किया और अब हम दही डाल देंगे इसमें दही डाल के हम इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे मिक्सिंग बड़ी इंपोर्टंट है मिक्सिंग जो है वो बहुत इंपोर्टंट है अब हमने करी लीज डाल दिये और अब हरा धनिया डालेंगे हरा धनिया जो है वो दो मरतब़ डालेंगे आधा भी डालेंगे आधा जब जो है कोर्मा जो है वो आधा गल जाएगा फिर डालेंगे अब बहुत अच्छी तो किस इनको मिक्स करेंगे आज दर्मियानी है बस ख्याल रखिएगा अब हम इसमें मसाले मिलाएंगे पेले हम जो है वो मसाले मिलाएंगे जो ज़ादा मि aceite हमितामियानी हैं, यार्णियाच मिलाएं नमग, सुर्ख मिर्च, करेशप Πेड़, अर। अधनिया पौडर हम दीगर मसाले मिलाएंगे जो कम मिलाएंगे, अब हम देखेंगे हैं चाले हैं मिक्सिंग बार-बार मैं मिक्सिंग कह रहा हूँ यही इंपोर्टन देस की इसके अंदर कोई भूना बगरा नहीं जाता जहां चार गंटे की कोकिंग होती है वहां भूनने का कोई जवाज नहीं बनता अच्छे तरिके से मिक्स कर दिया अब हम दीगर मसाले से मिलाते हैं अब जो दीगर मसाले जो कम मिक्दार में हमें डालने थे हम वो भी डालने जा रहे हैं यह दिखा दिये हमें आपको डाल दिये और मिक्सिंग स्टार्ट करते हैं मिक्सिंग स्टार्ट हो रही है यह फाइन अब पानी डालने का वक्त आगया है और अब हम इसमे पानी मिलाते हैं थोड़ा सा मिक्स करेंगे उबाल आने के बाद इसकी लिड लगाके हलकी आज पे तीन घंटे तक इसको गलाएंगे लिड लगा दी और अब इसको हलकी आज़ पे यह वन थर्ड फिलेम पे तक्रीम तीन गंटा पकाएंगे इस दोरान हम अनाज और डाले उनको भी गला लेते हैं यह हमने चैने की डाल और गेहूं इन दोनों को मिला दिया है और एक साथ हम जो हैना इसको गला रहे क्योंकि यह ज़्यादा सख्त होते हैं और ज़्यादा देर लेते हैं गल्ले में लेज़ा इनको हम अलग गलाएंगे और चावल, मसूर की डाल और माश की डाल को अलग गलाएंगे आप चाहें तो एक साथ भी मिलाके गला सकते हैं, क्योंकि आखिर में तो सब को मिक्सी होना है, लेकिन बस हम इसको अलग-अलग बना रहे हैं, कोई जरूर ही नहीं, इसमें हम थोड़ा सा नमक मिलाते हैं, उबाल आने के बाद हल्की आच पे इसको गलाएंगे, नमक मिलाके म लगा दिये, वन्थरंट फ्लेम पे ले जाके हम इसको जाना पूरी तरीके से गलाएंगे, इस दूसरे बतीले में हमने माश की डाल, मसूर की डाल, और ये चावल, ये सब तीनो जो है, वो मिला दिये, अब इसमें भी हम जो है, नमक मिलाएंगे, थोड़ा सा मिक्स करेंगे, पानी डाल के जो है, वो हल्की आँच पे इसको पूरी तरह गलाएंगे, तो अब हम दो जगा जो है, वो दाले गला रहे हैं, और एक जगा जो है, हम गोश्ट गला रहे हैं, इस देख लें, ये चावल, मसूर की डाल, परमाश की डाल, बिल्कुल घुल चुके हैं, बिल्कुल रेडी हैं और पानी बेब इसके इतना कम है, इतना ही हमें चाहिए होता है, जब हम जो है, इसको गोश्ट के साथ मिलाएंगे, और ये, earns, भृní ये ये गेहुं जो था और चैने की डाल ये देख लेगें, बिल्कुल मुकंमल तोर पे ये गल चुके हैं, टोटली तोर पे, गेहुं जो है, वो देख लेगेंगें, आप कितना पूल गया है और कितना उगया है, और इस दिके से ये आप धेखें, चैने क कि दाल माश की दाल ये और गोष्ट जो के मुकमल तोर पे गल जाएगा तो इस फ़त मिलाएंगे इनको एक घंटा पकाया हमने और गोष्ट जो है वो तीन घंटा तर पकाया जाएगा हलकी आज के उपर और बिलकुल गल जाएगा वो तो फिर हम ये दोनों चीजे भी इसमें मिला देंगे और ये गोष्ट जो था हमने अल्ट गिया जो है वो रख़गा था इसको पकने के लिए और अभी जो है ये आधा गला है और अब वक्त है कि हम इसमें जो है बक्या हरा धनिया डाल देते सैंगे अब इसको अब इसको रिड लेंड़िते कम्प्लीट जो है न वो गलाएंगे इसको पूरा 400% जब रेशा रेशा ये होने लगेगा तो उस वाद इसमें हम दाले और अनाज बलाएंगे जो अलड़ी हम गला चुके हैं लिट दोबारा लगाएं ये तक्रीबन जो है वो पौने तीन घंटे हो गए हैं गोश जो है वो आलमोस्ट जो है वो 300% गल चुका है और अब हम इसमें आटा मिलाने जा रहे हैं आटा मिलाके इसको हम जो है वो बहुत अच्छी तरिकर से मिक्स करेंगे नहारी नहीं है ये तो इसलिए हमें कोई जरूत नहीं होगी कि इसको लगातार जो आदा घंटे तक जो है वो ये रेशा रेशा जो है वो अलग नहो जाए यहनी 400% तक नागल जाए ये देख लें तकरीबन जो है वो चार घंटे से जादा हो चुका है सुलो कुकिंग के उपर हमने इसको जो है पकाया है और गोश्च का आलम देखें कि रेशा रेशा हो गया ये चाही होता है हलीम बनाने के लिए गोश्च इस तरह हो जाना चाहिए तो घोटने में बहुत आसानी होती है वैसे घोटने का जो तरीका हम लेकर आए है वो बहुत ही आसान और बहुत ही कम वक्त तरीका है पांच मिनट से कम वक्त में आपका सारा हलीम जो है वो बहतरीन घुट जाएगा और लेजदार हलीम बन जाएगा तो ये गोश बिलकुर डेड़ी है अब इसमें अनाज और डाले हम जो हमने वो उबाली थी जो आपको दिखाएं थी वो मिलाएंगे अब हम जो है गेहूं और चने की डाल मिला रहे हैं इसके बाद फिर चावल और मसूर की डाल और माश की डाल भी मिलाएंगे ये सारा जो है वो गेहूं और चने की डाल हमने मिला दिये और अब हम इसमें चावल और मसूर की डाल और माश की डाल भी मिलाते हैं चावल, मसूर की डाल और माश की डाल वो भी हम इसमें मिला रहे हैं चावल, मसूर की डाल और माश की डाल भी मिला दी और अब हम इसको मिक्स करेंगे अच्छे तरीके से एक दो मिनट मिक्स करेंगे और इसके बाद फिर हम इसका घोटा लगाएंगे तो दोस्तो हलीम घोटना एक बहुत बड़ा मसला है तो अब जो है हम हलीम घोटने जा रहे हैं हम पहले बता चुके हैं आपको के हलीम घोटने के कई तरीके होते हैं जिनमें रवायती तरीका जो होता है वो यह होता है कि लकड़ी की एक बड़ी स्टिक होती है जिस पे हतोड़े का जो है वो हेड होता है लकड़ी का ही बना हुआ होता है और उससे जो है वो रवायती तरीके से घंटे लगा के जो है वो हलीम को घोटा जाता है हमने बहुत आसान सा तरीका हलीम घोटने के लिए निकाला है यनि के जो पेंट मिकसर होता है जो बाजार में मिल जाता है वह सस्ता होता है डिल मशीन में लगाया और उससे जो है इसको घोट लिया पांच मिनट के अंदर अंदर पूरी देख जो है वो बहुत आला तरीन लेज़दार हलीम बना देगी पांच मिनट के अंदर ये देखे आँ ये हमने ये लगाया ये पेंट मिकसर का हेड है मशीन चला दिया हमने और इतने आला तरीके से ये जो है ये सको घोट रहा है कोई रवायती मिकसर को घंटो जो है ना भूमाने की दुरूत नहीं है पांच मिनट के कम गखने में पूरी देख आपके तयार और ये तकरीबन साड़े-चार मिनट हो चुके है हमने थोड़े-थोड़े वक्ते से इसको इस्तिमाल किया है लेकिन टोटल साड़े-चार मिनट है और ये पूरा अब देख लें आप कि बहुत अच्छी तरीके से हलीम घुट गया है हम ये पेंट मिक्सर और डिल मशीन को हटाते है और फिर आपको दिखाते हैं इसका लेस कितना उम्ड़ा है और उतना उम्ड़ा मिक्स हुआ है यह एक बात और वाज़े कर दे के हलीम को कितना गाड़ा रखा जाता है हलीम यह ideal है हलीम का गाड़ापन अगर इससे थोड़ा सा पत्ला और कर सकते हैं आप चाहें तो बहुत थोड़ा सा पत्ला लेकिन इससे ज़्यादा गाड़ा नहीं किय जाता क्योंकि हलीम फिर जो है न वो चावल की तरह या हल्वे की तरह हो जाता है हलیم को एक खास consistency चाहिए होती है और यह देखें यह वाली consistency जो है is the best यही restaurant आपको पेश करते हैं और यही commercial पेमाने पर जब हलीम बना जाता है तो यह consistency रखी जाती है जो लोग यह समझते हैं गाडा हलीम कर दिया और उसके अंदर गोश्ट के रेशे ज्दा ज्यादा आ रहे हैं तो वो मज़ैता है, वो हलीम नहीं हुआ उसको आप कुछ और कहलें लेकिन वो हलीम नहीं हुआ हलीम की खास कनसिस्टेंसी होती, ये लेख़ें आप ये जो रूरी है तो देख लें आप ये complete घुड़ गया है जनाब पांच मिनट से कम वक्फे में हमने paint mixer से इसको घोड़ दिया है और अब इसका जो है ना लेस देखे हैं ये कितना आला लेस जो है ना ये हलीम का ideal लेस होता है पुरानी दिल्ली रेस्टोरान स्टाइल हलीम अब आप घर पे तयार कर सकते हैं हमने ये जो है आठ किलो का बनाया है हमारे रेसिपी कार्ट पे आठ किलो, पांच किलो और एक किलो तीनों रेसिपीज आपको मिल जाएंगी अब हम इसको जो है फ्राइड आनियन जो के हमने खुझ जो है वो फराइड की है उससे और लेमन और हरी मिरच और हरे धनिये से गार्णिश करेंगे